So hello friends, welcome back to my channel Trader Shifu. तो आज के इस वीडियो में मैं 500 रुपीज़ इस एक हज़ार रुपये से 500 रुपीज़ बना के दिखाऊंगा। यहाँ पे मैंने एक हज़ार रुपये इसलिए लिए हैं क्योंकि जो न्यू ट्रेडर्स हैं वो यहाँ पे मिनिमम अमाउंट से भी मार्केट से एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कैसे कर सकते हैं, इसलिए मैं इस सीरीज़ को स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें मैं डेली 500 रुपीज़ आपको बना के दिखाऊंगा। इसके पीछे का जो रीज़न है वो आपको प्रॉपर क्लियर करूंगा। देन इसमें आपको मनी मैनेजमेंट को कैसे यूज़ करना है वो भी आपको प्रॉपर बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना जिससे कि आपकी जो साइकोलॉजी है वो भी यहाँ पे बिल्ड हो सके। सो सबसे पहले आपको जिस बात का ध्यान रखना है वो है यहाँ पे करेंसी का चार्ट। तो आपको जो भी चार्ट को ओपन करना है उसमें आपको जो विनिंग रेशो है वो यहाँ पे 85 से अबव का होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका 91 है, यहाँ पे 89 है, देन 87, देन 82। तो आपको 85 से ऊपर के चार्ट से मार्केट में यहाँ पे देखना है जिससे कि आपका जो विनिंग रेशो है वो ज़्यादा हो सके। सो यहाँ पे मैंने उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे बहुत सारे चार्ट ओपन कर लिए हैं। देन यहाँ पे मैं अब मार्केट में ट्रेड प्लेस करूँगा और जो अपना मनी मैनेजमेंट होगा अब मैं आपको वो समझा देता हूँ। यहाँ पे अपन मिनिमम ट्रेड करेंगे सेवेंटी रुपीज़ से और मैक्सिमम ट्रेड करेंगे हंड्रेड रुपीज़ से। इससे ज़्यादा कि अपन ट्रेड प्लेस नहीं करेंगे, मिनिमम सेवेंटी और मैक्सिमम हंड्रेड रुपीज़। सो अब जैसे ही मुझको कोई भी ट्रेड मिलेगी देन मैं मार्केट में एंट्री प्लेस करूँगा और उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे मनी को एडजस्ट भी कर लूँगा। सो अब देखते हैं कि अपन को कहाँ पे कोई भी ट्रेड मिले। सो अपन ओवरऑल मार्केट को और कैंडल स्टिक पैटर्न्स को देन कैंडल को सबको रीड करेंगे जिससे कि अपनी जो ट्रेड की एक्यूरेसी है वो यहाँ पे बढ़ सके। और जो बिगिनर ट्रेडर हैं वो यहाँ पे पहले सीखें, देन मार्केट में स्ट्रेटजी को पहले प्रैक्टिस भी करें, देन मार्केट में अप्लाई करें। क्योंकि किसी भी स्ट्रेटजी को एक मिनट किसी की आपने वीडियो देखा और एक मिनट की स्ट्रेटजी सीखी तो उसको बिना प्रैक्टिस के अगर अप्लाई करोगे तो आपको लॉस भी लग सकता है। क्योंकि वीडियो बनाते समय तीन से चार ट्रेड लेनी होती है और जो भी ट्रेड वो ले रहा है वो बैक ऑफ द लेवल्स को भी देखता है। सो इसलिए आपको सिर्फ उस स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं करना है, पर्सनली भी उसको यूज़ करना है और पता लगाना है कि इसमें कौन से जो मिस्टेक है वो मुझको यहाँ पे अवॉइड करने हैं। सो यहाँ पे अपन एक रिवर्सल के लिए गए हैं। अगर इसका आपको रीज़न बताऊँ तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं चार्ट को थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ जिससे कि आपको प्रॉपर समझा सकूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं आपको यहाँ पे बताऊँ तो यहाँ पे एक सपोर्ट का लेवल है जिसका मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, देन यहाँ पे एक रिवर्सल होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे जो ये पैटर्न बना है ये एक बुलिश साइन का पैटर्न है। यहाँ पे अगर आप इसकी कैंडल बनाओगे तो ये एक बुलिश कैंडल बनेगी, ये एक मॉर्निंग स्टार का पैटर्न है।
देन अपन सेकेंड सिनेरियो की बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक कलर पैटर्न का formation that is red then green then जब बैक टू बैक दो रेड आती है तो यहाँ पे एक ग्रीन की कैंडल बनती है। देन आप अगर बैक में इस दोनों कैंडल को देखोगे तो यहाँ पे इसमें दोनों में एक बाइंग का प्रेशर आया था, लेकिन इस कैंडल में लास्ट में सेलर ने यहाँ पे एंट्री की और मार्केट को ले डाउन लेके चले गए। दैट्स वाई यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल यहाँ पे डाउन की बनी। पर इस कैंडल में अगर आप देखोगे तो बायर यहाँ पे एंटर किए और वो मार्केट को अप लेके गए। देन सेलर भी वापस मार्केट को नीचे लेके आए, लेकिन तो भी मार्केट मार्केट में जो बायर्स थे वो यहाँ पे एंटर कर चुके थे। दैट्स वाई मार्केट में इस कैंडल में जो बायर्स थे, जो इस कैंडल में ट्रेड प्लेस नहीं कर पाए, उन्होंने सबने इस टाइम पे ट्रेड प्लेस की। सो आई होप आप ये जो मैंने ट्रेड प्लेस की उसका जो प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है वो उसको समझ गए होंगे। देन आपको जो ये की पॉइंट्स है मैं यहाँ पे ड्रॉ कर देता हूँ। सो आपको जो ये की पॉइंट्स है इनका भी आपको प्रॉपर ध्यान रखना है। ये जो यहाँ पे मार्केट में बनते हैं ये सब भी एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर सकते हैं। ये सब यहाँ पे मार्केट में एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की तरह वर्क करते हैं। जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इसने एक सपोर्ट की तरह वर्क किया है। देन अगर बैक में आप देखोगे तो इसका थोड़ा सा अपन नीचे कर दें तो यहाँ पे इस कैंडल ने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया है। सो यहाँ पे बैक ऑफ द लेवल्स को भी आपको देखना है जिससे कि आप ट्रेड प्लेस कर सको। और इस पॉइंट पे कलर पैटर्न बना और इसमें लास्ट की इस कैंडल में बाइंग का प्रेशर आया, दैट्स वाई अपन ने यहाँ पे एक रिवर्सल जाने के लिए ट्रेड प्लेस की थी। सो यहाँ पे अपन एक अप साइड की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। अपन को चार्ट ओपन करते हैं, यहाँ पे अपन को एक अप साइड की ट्रेड प्लेस करने का जो प्रॉपर रीज़न है वो यहाँ पे मिल चुका है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे मार्केट डाउन साइड की रैली दिखा रहा था, देन यहाँ पे मार्केट एक अप साइड की रैली दिखा सकता है। और मैंने आपको बहुत बार बोला है कि जब मार्केट एक इम्पल्सिव वे में डाउन आए तो एक इम्पल्सिव वे में ही अप जाने की भी पूरी कोशिश करता है। सो यहाँ पे कोई बीच में लेवल है नहीं, दैट्स वाई मार्केट यहाँ पे प्रॉपर एक अप साइड की रैली दिखाएगा। सो मैं यहाँ पे अपनी जो अमाउंट है उसको 150 कर रहा हूँ क्योंकि मुझको ये वीडियो भी प्रॉपर बनाना है। दैट्स वाई मैं यहाँ पे ये वीडियो लंबा ना हो, दैट्स वाई मैं यहाँ पे अपनी जो ट्रेड अमाउंट है उसको यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ। सो यहाँ पे अपन ने एक ट्रेड प्लेस कर दी है और ये अपनी एक शॉर्ट शॉर्ट विनिंग ट्रेड ही होगी, इसका लॉस होने का चांसेस ज़ीरो परसेंट है। फिर भी देखते हैं कि मार्केट यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग मूव करता है या अपने जो अपोजिट मूव करता है। यहाँ पे अपने पास जो रीज़न है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्लियर है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक बुलिश साइन है मार्केट में अप जाने का। देन ये जो कैंडल बनी है इसमें बायर्स ही बायर्स एंटर कर रहे हैं और मार्केट को अप ले जाने के लिए तैयार बैठे हैं। देन मैंने आपको पहले बोला है कि मार्केट अगर एक इम्पल्सिव वे में डाउन आए तो एक इम्पल्सिव वे में ही अप जाएगा, और अगर मार्केट एक करेक्शन वेव में डाउन आए तो करेक्शन वेव में ही अप जाएगा। अब मार्केट का यहाँ पे कोई लेवल है नहीं, दैट्स वाई मार्केट का जो ओवरऑल लेवल है वो इस पॉइंट पे है और इस पॉइंट पे है, तो मार्केट इस पॉइंट पे आने की पूरी कोशिश करेगा। दैट्स वाई अपन ने यहाँ पे अपनी जो ट्रेड अमाउंट है उसको भी यहाँ पे बढ़ाया, देन यहाँ पे एक अप साइड की ट्रेड प्लेस की।
और ये जो कैंडल है ये एक वेरी स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल है। सो, इतने सारे सिनेरियो को देख के अपन ने एक ट्रेड प्लेस की थी और ये अपनी एक श्योर शॉर्ट विनिंग ट्रेड होगी। सो ये अपनी एक विनिंग ट्रेड हो चुकी है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अब एक लेवल आ चुका है। दैट्स वाई यहाँ पे अपन को थोड़ा डाउट हो सकता है कि यहाँ पे एक ट्रेड प्लेस करें कि ना करें। सो आई होप आप सब समझ भी रहे होंगे जो मैं यहाँ पे ट्रेड प्लेस कर रहा हूँ वो यहाँ पे मैं आपको प्रॉपर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। सो यहाँ पे भी मार्केट एक अप डायरेक्शन की रैली दिखा सकता है। अब यहाँ पे अपन कैंडल को वॉच करेंगे। यहाँ पे बैक में मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया था, दैट्स वाई यहाँ पे चांसेस है कि मार्केट एक अप डायरेक्शन की रैली दिखा सकता है। सो इस रेड के बाद अपन एक अप साइड की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। ये मार्केट में एक रेड कैंडल ही बनेगी क्योंकि मार्केट में अगर आप देखोगे तो इस कैंडल के अंदर ये सब कैंडल फॉर्मेशन दे रही है। दैट इज़ रेड मतलब ग्रीन, देन रेड, देन जब बैक टू बैक दो ग्रीन तो एक रेड आती है। सो यहाँ पे अपन देखते हैं कि इसका जो रिजल्ट है वो ओवरऑल रिजल्ट क्या होता है। सो यहाँ पे ये ग्रीन मतलब जो रेड कैंडल में ओवर हो चुकी है। सो यहाँ पे मुझको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, दैट्स वाई मैं यहाँ पे ट्रेड प्लेस नहीं करूँगा। सो मैं वीडियो को थोड़ी देर के लिए सो यहाँ पे अपन को एक ट्रेड मिल सकती है। यहाँ पे अपन बैक में अगर देखें तो एक लेवल है जहाँ पे मार्केट ने एक रेजिस्टेंस भी लिया है। सो, मैं वीडियो को थोड़ी देर के लिए स्टॉप कर देता हूँ जिससे कि आपका जो टाइम है वो यहाँ पे सेव कर सकूँ और एक अपॉर्चुनिटी फाइंड करने के बाद मैं वीडियो को वापस स्टार्ट कर दूँगा। सो, यहाँ पे अपन को ट्रेड मिल सकती है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ओवरऑल एक डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। देन मार्केट का जो ओवरऑल टारगेट है वो इस पॉइंट पे है। सो यहाँ पे अपन को एक रिवर्सल मिल सकता है। देन अगर ये यहाँ पे थोड़ा और नीचे आएगी तो अपन एक अपसाइड की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं क्योंकि इस वीक के लेवल को भी मार्केट को एक प्रॉपर बॉडी से कवर करना हो सकता है। अब देखते हैं कि ये ओवरऑल जो कैंडल है वो कैसे बनती है। सो मार्केट में अपन ने एक अपसाइड की ट्रेड प्लेस की है, लेकिन यहाँ पे डाउन भी जा सकती है। लेकिन अपन ने जो यहाँ पे देखा था वो मैं आपको प्रॉपर एक्सप्लेन कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे ग्रीन रेड, देन जब बैक टू बैक दो ग्रीन आती है तो एक सेलर की कैंडल आती है। देन इस पर लास्ट में सेलिंग प्रेशर पे आया था, लेकिन तो भी अपन ने एक अप साइड की ट्रेड प्लेस की है। अब इसका जो रीज़न है वो यहाँ पे आपको मैं क्लियर कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल मार्केट का टारगेट इस डब्लू पैटर्न को कंप्लीट करना है। लास्ट में सेलर आए लेकिन ओवरऑल इस कैंडल को बायर में ही क्लोज दिया। देन इसमें जो बायर्स आए थे वो यहाँ पे मार्केट को एक अप ले जाने के लिए प्रॉपर तैयार थे। देन जो सेलर है वो यहाँ पे इस कैंडल की विक में ही पूरे जितने भी सेलर थे वो यहाँ पे एग्जॉस्ट हो चुके हैं। दैट्स वाई यहाँ पे इसको एक ग्रीन की ही कैंडल बननी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे मार्केट को डब्लू पैटर्न को भी रेस्पेक्ट देना चाहिए। यहाँ पे मार्केट में बहुत सारे साइन हैं जो अपन को डाउन डायरेक्शन की एक ट्रेड लेने के लिए कह रहे थे, लेकिन तो भी अपन एक अप डायरेक्शन की ट्रेड ली है। ये मैंने जो है वो एडवांस नॉलेज और मार्केट में प्रैक्टिस से सीखा है। सो, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि मार्केट को इस वीक को प्रॉपर कवर करना चाहिए, देन एक रिवर्सल देना चाहिए। सो, यहाँ पे इसने प्रॉपर कवर कर लिया है, तो यहाँ पे चांसेस है कि मार्केट एक रिवर्सल दे सकता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अपन रिवर्सल के लिए भी जा सकते थे, लेकिन मुझको यहाँ पे वीडियो बनाना है, दैट्स वाई मैं यहाँ पे कोई भी जल्दबाजी नहीं करूँगा और प्रॉपर यहाँ पे मैं वीडियो को आपको दिखाने के लिए एक शॉर्ट शॉर्ट ट्रेड ही लूँगा, जिससे कि आपको भी पता चल जाए कि मार्केट में किस सिनेरियो पे ट्रेड करना है और आपको वही अमाउंट मार्केट में प्लेस करना है जिसको अगर आपका लॉस हो तो भी आपको कोई फियर ना हो, जिससे कि आप एकदम फ्री माइंड से ट्रेडिंग कर सको। क्योंकि अगर आप इसमें फ्री माइंड से ट्रेडिंग नहीं करोगे तो मैक्सिमम टाइम आप ऐसे जो पॉइंट्स बनते हैं, जैसे यहाँ पे मुझको दिखा था कि मार्केट में कलर पैटर्न फॉर्म हो रहा है तो मैं जल्दी से यहाँ पे डाउन की ट्रेड प्लेस कर देता हूँ, लेकिन आपको बैक ऑफ द लेवल्स को भी देखना है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो अपनी ये ट्रेड भी एक विन ट्रेड हो सकती थी। सो वीडियो तो बहुत लंबा हो चुका है, लेकिन अपन को यहाँ पे लास्ट ट्रेड प्लेस करनी है। सो मैं यहाँ पे वीडियो को स्टॉप करता हूँ और देखता हूँ कि मुझको लास्ट ट्रेड कहाँ पे मिल सकती है, देन मैं वीडियो को फिर से स्टार्ट करता हूँ। सो यहाँ पे मैं इस कैंडल को कब से वॉच कर रहा हूँ, लेकिन मैंने वीडियो को इस टाइम पे स्टार्ट इसलिए किया है क्योंकि मुझको इस वीडियो की लेंथ भी कम रखनी है, जिससे कि आपको ज़्यादा टाइम इसको देना ना पड़े। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट में ओवरऑल एक स्टेक मार्केट है, इस कैंडल का ये एक स्टेक मार्केट है। देन मैं यहाँ पे पहले ट्रेड प्लेस करता हूँ, देन आपको प्रॉपर एक्सप्लेन करता हूँ। सब डिपेंड करता है कि ये कैंडल कैसे क्लोज देती है। सो यहाँ पे अपन को पता नहीं चल रहा है क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे जंप अप दे दिया है। सो यहाँ पे इसके थोड़ा नीचे आने पे अपन एक अप साइड की ट्रेड प्लेस करेंगे। सो यहाँ पे अपन ने एक अप साइड की ट्रेड प्लेस कर दी है। सो मैं यहाँ पे श्योर तो नहीं हूँ, लेकिन यहाँ पे मुझको एक ट्रेड प्लेस करनी थी और यहाँ पे ओवरऑल मार्केट में जो ट्रेंड है वो इस स्टेक मार्केट में है। देन यहाँ पे जो कलर पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है वो भी यहाँ पे प्रॉपर हो रहा है, red green then red green red green. Then यहाँ पे रेड आने के बाद में एक ग्रीन की कैंडल आनी चाहिए। और अगर ये अपनी जो ट्रेड है वो ये अपन ने यहाँ पे दो मिनट की प्लेस की है, दैट्स वाई यहाँ पे अपन के जो विनिंग के चांसेस है वो यहाँ पे ज़्यादा है, क्योंकि मार्केट इतना रेंज में फंसने के बाद में इसका ब्रेकआउट देने की पूरी कोशिश कर रहा है। अगर आप इस कैंडल को मैंने बहुत लेट स्टार्ट किया था, लेकिन अगर आपने इसमें देखा होगा तो यहाँ पे इसमें एक बाइंग का प्रेशर भी आ रहा था। सो अगर ये कैंडल रेड भी बनती है तो भी यहाँ पे अपन देखते हैं कि ओवरऑल जो इस ये जो अगली कैंडल बनेगी ये अपन के इस ट्रेड को विन करवा सकती है। सो देखते हैं कि अब इसका रिजल्ट क्या होता है।
सो अपन को आप यहाँ पे देख सकते हो अपनी जो ये ट्रेड है वो एक शॉर्ट शॉर्ट विनिंग ट्रेड होने वाली है। सो मार्केट यहाँ पे कभी भी कुछ भी दे सकता है। यहाँ पे मार्केट एक डाउन साइड भी जा सकता है, लेकिन मार्केट में जब इतना सस्टेन करता है मार्केट तो एक साइड इसको जो है प्रॉपर रैली दिखानी होती है। दैट्स वाई मार्केट यहाँ पे एक ग्रीन की कैंडल बना सकता है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मार्केट में सब कुछ सही चल रहा था। ग्रीन ने जहाँ पे क्लोज दिया वहीं पे रेड ओपन हुई, रेड ने क्लोज दिया तो ग्रीन ओपन हुई, लेकिन इस पॉइंट पे मार्केट एक जंप अप दिया है। देन यहाँ पे मार्केट डाउन साइड आया और अपने जो इस लेवल का है यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है। सो हाई चांसेस है कि मार्केट यहाँ से अब इस जो स्टॉक मार्केट है इसका ब्रेकआउट कर दे। दैट्स वाई मैंने यहाँ पे जो स्विच जो टाइम था उसको यहाँ पे स्विच किया और दो मिनट की ट्रेड प्लेस की और अपनी जो सारी ट्रेड है वो एक शॉर्ट शॉर्ट विनिंग ट्रेड हो चुकी है। सो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा और बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। सो वीडियो की लेंथ तो बहुत लंबी हो चुकी है। So okay friends, thanks for watching.